जय हिंद। आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे cetiriz tablet के बारे में, जिसका कॉम्पोजिशन है cetirizine. इस वीडियो में हम आपको cetiriz tablet के बारे में पूरा फुल इन्फॉर्मेशन देंगे कि किस बीमारी में दिया जाता है, कब दिया जाता है और क्यों दिया जाता है। यूज, डोज, साइड इफेक्ट और बेनिफिट हर एक चीज़ के बारे में हम बात करेंगे। तो चलिए बिना टाइम इसके वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये जो cetiriz tablet है जिसका कॉम्पोजिशन है cetirizine, इस cetirizine कॉम्पोजिशन से आपको मार्केट में बहुत सारे अलग अलग नाम से दवा मिल जाएंगे। दोस्तों, ये जो दवा है ये टैबलेट और सिरप दोनों में उपलब्ध है, जो कि टैबलेट एडल्ट यानी कि युवा के लिए दिया जाता है और सिरप बच्चा के लिए दिया जाता है। चलिए हम ये जानते हैं कि इसका काम क्या है, किस बीमारी में दिया जाता है। तो मुख्य तौर पे ये एलर्जी का दवा है cetirizine, ये एलर्जी में काम करता है। लेकिन अगर किसी भी व्यक्ति को, किसी भी बच्चा को मौसम चेंज होने के कारण सर्दी खांसी जुकाम हो गया है या नाक से पानी गिर रहा है, आँख लाल पड़ गया है या दांत खाज खुजली है, इन समय दिया जाता है। कीड़ा मकोड़ा के कारण अगर आपके शरीर में चकेता हो गया है या आपका शरीर बार बार हवाता है, बार बार आपको खुजली टाइप का हो गया है, फिर भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, मुख्य तौर पे आप इतना समझ लीजिए, ये जो cetirizine tablet है ये एलर्जी का दवा है, जो कि मौसम चेंज होने के कारण अगर किसी को सर्दी खांसी जुकाम हो गया है या नाक से पानी गिर रहा है, आँख लाल पड़ गया है या दांत खाज खुजली जैसी बीमारी है, उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं साइड इफेक्ट के बारे में। अगर आप अधिक मात्रा में इस दवा का इस्तेमाल करते हैं तो आपको साइड इफेक्ट देखने को मिल सकता है। आपको हम डोज के बारे में भी बताएंगे, लेकिन उससे पहले आप साइड इफेक्ट जान लीजिए। देखिए, साइड इफेक्ट मुख्य तौर पे ये है कि नींद की समस्या हो सकता है, नींद कम आ सकता है, उल्टी हो सकता है, कब्ज हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है या चकेता हो सकता है। ये मुख्य तौर पे इसका साइड इफेक्ट है। तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसका डोज के बारे में कि इसको इस्तेमाल कैसे करना है। देखिए, डोज जो है ये एज और कंडीशन के आधार पर निर्धारित किया जाता है कि व्यक्ति का उम्र कितना है और किस स्थिति में है। लेकिन आपको नॉलेज के लिए बता दें, ये जो टैबलेट है ये एडल्ट यानी युवा के लिए है, ये बच्चा के लिए नहीं है। छः साल से कम का व्यक्ति इसका इस्तेमाल ना करे। छः साल से अगर बारह साल के बच्चा है तो फिर आधा टैबलेट सुबह शाम दे सकते हैं, और बारह साल से साठ साल या सत्तर साल के व्यक्ति है तो एक टैबलेट सुबह शाम दे सकते हैं नाश्ता के बाद। किसी प्रकार के अगर आपको दिक्कत होता है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क लें, और आपको अगर लीवर जैसी बीमारी है तो फिर इसमें इसका इस्तेमाल नहीं करें, आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क लें।